हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 8 का इंग्लिश का आखिरी चैप्टर जो आपके सिलेबस में था, stopping by the woods on a snowy evening यानी बर्फीली शाम, ठीक है। तो इस पे जो है आखिरी टॉपिक था ये, और इससे इसमें सिर्फ ओनली फॉर ऑब्जेक्टिव में चार क्वेश्चन ही दिया गया है। सोचा मैं आपको बता दूं, ठीक है। ज़्यादा बड़ा नहीं है ये, दो तीन मिनट का वीडियो है, तो पूरा देखिएगा और हो सकता है कि इससे एक आध क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुके। देखिए, इससे पहले भी आ, मैं आप लोगों के लिए जो है लगभग 90 प्लस यानी 100 के करीब वीडियोस आप लोगों के लिए बना दिया है। अब उतना वक्त नहीं है कि आप लोग 100 वीडियोस देख पाइएगा, तो आप लोग एक काम कीजिए, आप लोग जाइए प्लेलिस्ट पे, प्लेलिस्ट पे जाइएगा तो वहाँ पर जो है आपको Class 8 का first term का फोल्डर दिखेगा, वहीं पर सारा वीडियो है। कुछ नहीं देखिएगा तो कम से कम मॉडल सेट वाले जितने वीडियो हैं, जहाँ पे आपको लिखा है model set 1, model set 2, model set 3, लगभग दस दस सेट जो है, दस दस तक, हर सेट का 10 नंबर तक आपको वीडियोज़ देखना होगा, ठीक है। चाहे वो मैथ हो, चाहे वो इंग्लिश हो, चाहे वो हिंदी हो, चाहे सामाजिक विज्ञान हो, चाहे वो विज्ञान हो, सबका आप दस दस सेट देख लीजिए, ठीक है। इतना ही आप लोगों के लिए काफ़ी है। अगर आप सोच रहे हैं कि इतना लंबी वीडियोस हम नहीं देख पाएंगे तो आप स्पीडोमीटर का उपयोग कर सकते हैं। यूट्यूब में स्पीडोमीटर आता है, आप स्पीड बढ़ा करके भी देख सकते हैं, ठीक है। तो इतना सा तो आपको काम करना होगा। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। क्योंकि अभी आप first term का तैयारी कर रहे हैं, इसके बाद आप सेकेंड टर्म का तैयारी करेंगे, तो इससे, इससे समझ में यही आता है कि आपको हमसे जुड़ना होगा, ठीक है। और आप जुड़ेंगे हमसे कैसे? चैनल को सब्सक्राइब करके। तो लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन जो है उसको दबा दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा सभी दोस्तों के साथ। देखिए हमारा जो पहला सवाल है, पहले सवाल में क्या है, Robert Frost has written this poem, ठीक है। तो रॉबर्ट फॉरेस्ट जो था, फ्रॉस्ट जो था, वो जो है कौन से पोएम को लिखा था? तो यही पोएम था, stopping by the woods on snowy evening, ठीक है, यही पोएम है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा when and where did the rider stop, यानी कब और कहाँ जो है राइडर जो है रुका था। तो by a forest on a snowy evening, जंगल में एक बर्फीली शाम में, है ना, बर्फीली शाम को जंगल में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा why did the horse shake the bell, घोड़े ने घंटी क्यों बजाई? If there was any problem, उसको जो है कोई प्रॉब्लम था इसलिए वो क्या किया, घंटी बजाया, ठीक है। नेक्स्ट और आखिरी सवाल है हमारा, who is the poet of this poem stopping by the woods on snowy evening, तो अभी आपने पढ़ा था रॉबर्ट फ्रॉस्ट, ठीक है। तो इसको याद कर लीजिएगा आप लोग, चार ही क्वेश्चन है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। अगर एक आध क्वेश्चन भी यहाँ से आ गया तो आपको हेल्प मिलेगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो लाइक करके शेयर कर दीजिएगा सभी दोस्तों के साथ। मिलेंगे अगले वीडियो में, थैंक यू।